तो दोस्तों, क्या आप भी बढ़िया से रील्स शूट करते हो और अपलोड करने के बाद आपको लगता है भाई ये क्या हो गया, मेरी क्वालिटी को इतना बढ़िया हाई क्वालिटी शूट किया था और अपलोड करने के बाद सारा जो कहता है ना पूरा पोपट हो गया। सो आज मैं आपको चार ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ जिससे आपकी Instagram रील्स की क्वालिटी बेहतरीन हो जाएगी और ज़्यादा शार्प लगेगी। सो, सारी टिप्स जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और अपने फेवरेट चैनल TechGully को सब्सक्राइब कर लें। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज ये जो चार चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, इससे मैं आपको ये नहीं बोलता कि आपका वीडियोस वायरल हो जाएंगे या आपको रातों रात मिलियन फॉलोअर हो जाएंगे, लेकिन ये बात गारंटी है कि आपकी Instagram की जो रील्स है उसकी क्वालिटी बहुत हो जाएगी ए वन। सो सबसे पहले हमने करना क्या है, हाई क्वालिटी बटन का जो सिस्टम है इसको ऑन करना है। और मैं एकदम श्योर हूँ कि बहुत सारे हमारे यूट्यूब फैमिली पे यहाँ पे जो लोग हैं इनको पता नहीं है कि ये ऐसा कोई बटन आता भी है। तो ये Instagram खुद हमको फीचर देता है जहाँ पे इसको इनेबल करने के बाद आप हाई क्वालिटी वीडियोस अपने Instagram पे अपलोड कर सकते हैं। सो मैं आपको साथ में अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दिखाता हूँ जिस पे आपने करना क्या है। आप जाएंगे Instagram पे और जब आप सेटिंग्स पे जाएंगे, सेटिंग्स पे जाने के बाद आपने जाना है अपने अकाउंट पे। ये जो आपके ऑप्शंस आते हैं इसमें से नीचे से आप दूसरा तीसरा ऊपर देखेंगे तो ये अकाउंट पे जाने के बाद यहाँ हमारे पास नीचे की तरफ ऑप्शन है डेटा यूजेज। दोस्तों तो जब आप ये डेटा यूजेज पे जाओगे, क्लिक करोगे तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट वैसे यूज लेस मोबाइल डेटा रहता है। यहाँ पे आप अपना जो ऑप्शन है high quality upload, upload at highest quality, इसको आपने अगर ये बंद होगा इसको आपने ऑन कर देना। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आपको अपने Instagram पे करनी है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, कभी भी आपने अपनी जो रील्स हैं वो Instagram पे एडिट नहीं करनी, Instagram के अपने ऐप में एडिट नहीं करनी, क्योंकि Instagram इसकी क्वालिटी जो है कंप्रेस करके छोटा कर देता है। हम बहुत बार लेजी हो जाते हैं, यार कोई नहीं, दो तीन अलग अलग वीडियो हैं, चलो Instagram के एडिट पे जाके उनको डाला और एक्सपोर्ट निकाल दिया और वही रील अपलोड कर दी। यहाँ पे डेफिनेटली आपकी जो रील्स की क्वालिटी है वो गिरेगी। सो इसको आपने नहीं करना है। आप कोई बाहर का सॉफ्टवेयर जो है उस पर अपनी रील्स एडिट करो। मैं पर्सनली वीएन पे एडिट करता हूँ। अगर आपने हमारा लास्ट वीडियो नहीं देखा कि रील्स को कैसे एडिट करते हैं, ऊपर मैं लिंक डाल रहा हूँ, ऊपर आप चेक करना कि रील्स को एडिट करने के लिए वीएन एडिटर सबसे बढ़िया है और कैसे आसानी से आप अपनी रील्स को मनपसंद हाई क्वालिटी में एडिट कर सकते हैं। टिप नंबर तीन दोस्तों, डोंट ऐड एक्स्ट्रा टेक्स्ट। जी हाँ, बहुत बार ये हमारे जो यूजर्स हैं गलती करते हैं कि यार अब रील अपलोड होगी, चलो फटाफट उस पर बहुत सारा टेक्स्ट लिख देते हैं, उस पर स्टिकर्स लगा देते हैं या उस पर जो मन किया आपने एक्स्ट्रा लिख दिया। स्टार्टिंग का सिर्फ जो मेन वीडियो का आपका टाइटल है या जो चीज़ें आप बताना चाहते हैं वीडियो को लेके, वो आप थोड़ी सी कुछ सेकंड्स के लिए वो टेक्स्ट लिखें। ओवर नहीं करना, ओवर टेक्स्ट नहीं डालने, ओवर स्टिकर्स नहीं डालना, इससे भी आपकी क्वालिटी जो है वो ख़राब होती है। एंड इंपॉर्टेंट, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारी हाई क्वालिटी रखने के लिए है वो है कि जो Instagram आपसे रेजोल्यूशन मांग रहा है वही रेजोल्यूशन आप तैयार करके एक्सपोर्ट करके अपनी रील पे अपलोड करो। हमारा जो Instagram का फॉर्मेट है दोस्तों वो HD क्वालिटी की जो रील्स है, वीडियोस है, वो लेता है one zero eight zero by one nine two ज़ीरो इसका डायमेंशन साइज़ है जो जाती है क्वालिटी हमारी Instagram पे। सो, अगर आप फोर के शूट कर रहे हो और आप अपलोड कर दोगे तो होगा क्या, वो Instagram उसको ऑटोमेटिकली you know one zero eight zero पे एक्सपोर्ट करेगा। और ये बात मैं आपको पक्का कहता हूँ कि वो क्वालिटी जो वो एक्सपोर्ट करते हैं वो इतनी बढ़िया नहीं रहती एज़ कंपेयर टू जो आप प्रॉपर खुद करके दोगे। तो ये चार ऐसी चीज़ें हैं, अगर आप इनको फॉलो करोगे तो आपकी Instagram की रील्स की क्वालिटी बहुत बढ़िया हो जाएगी, हाई क्वालिटी वीडियोज़ आप अपलोड कर पाएंगे। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। कैसा लगा नीचे लाइक कमेंट करके बताना और अपने चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Thank you, bye bye. और अगर आपका कोई सवाल है नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दें। Thank you.